समाजवादी पार्टी के नेता Swami Prasad मौर्य जी हमारे साथ बातचीत के लिए मौजूद हैं। कल ये बाहर गए थे, दौरे पे थे UTTAR PRADESH के कई ज़िलों के, और वहाँ पर विरोध भी झेलना पड़ा। सर, कल स्याही बताया गया कि फेंकी गई आपकी गाड़ी पे, आपको काले झंडे दिखाए गए, तो ये किस लिए ये सारी चीज़ें हो रही हैं?
अब अगर आपको एक जगह स्याही फेंकने की बात की जानकारी है तो सैकड़ों जगह है जो भव्य स्वागत हुआ, 100, 200, 400, 500 कार्यकर्ताओं जगह जगह लेकर के स्वागत किए, उसको भी जिक्र करना चाहिए। और रही बात, 4-5 गुर्गे मेरी गाड़ी की ओर लपके, वो क्या फेंकना चाहते थे, क्या उनके हाथ में था? हाथ में तो माला दिखाई पड़ा, लेकिन माले के अंदर कुछ छिपा था। मेरी गाड़ी की ओर दौड़े, स्थानीय पुलिस ने उनको दबोच करके बाहर किया, मेरे पास तक नहीं आ पाए, आने का प्रयास कर रहे थे। इसलिए हो सकता है स्याही फेंकने की बात किए हों, हो सकता है हमला करने की उनकी नीयत रही हो या कुछ और बात रही हो, लेकिन चूंकि मेरे पास तक नहीं आ पाए इसलिए उनके मंसूबे धरे धरे रह गए।
ये किसके गुर्गे थे? आपने कहा कि कुछ गुर्गे थे, 3 4 5।
अब स्वाभाविक रूप से इस देश की महिलाओं, आदिवासियों, दलितों, पिछड़ों पर जुल्म जाति अत्याचार करने वालों की जमात का ही कोई न कोई होगा। और जैसा कि वहाँ के स्थानीय चैनल के माध्यम से पता लगा, वो भाजपा का कार्यकर्ता भी था। लेकिन जब हम इस देश के करोड़ों करोड़ों आदिवासियों, दलितों, पिछड़ों और महिलाओं के सम्मान की बात के लिए निकल पड़े हैं, तो ये छोटे मोटे बंदर घुड़की, डरावने, काले झंडे, स्याही फेंकने से ये बात रुकने वाली नहीं।
भारतीय जनता पार्टी के एक मंत्री हैं जेपीएस राठौर साहब, उन्होंने कहा कि जो रामचरितमानस का अपमान कर रहे हैं वो बाबर की औलाद हो सकते हैं।
अब क्योंकि वो माननीय मंत्री भी हैं, तो अगर उन्होंने इस तरह से कहा है तो हम समझते हैं उनको अपना इलाज कराना चाहिए। पहली बात तो क्या धर्म के नाम पर महिलाओं, आदिवासियों, दलितों, पिछड़ों को अपमान करना ये लोग अपना धर्म मानते हैं? अगर गाली देना ही धर्म है तो ये इनको मुबारक हो। हम तो धर्म के नाम पर देश की महिलाओं, आदिवासियों, दलितों, पिछड़ों को जो अपमानित करने वाली टिप्पणियां रामचरितमानस की कुछ चौपाइयों में हैं, हमने तो केवल उसको इंगित किया। हमने तो किसी आराध्य पर कोई बात नहीं की। रामचरितमानस सब पढ़े, उस पर कोई ऐतराज नहीं। हिंदू धर्म में हम सब पैदा हुए हैं, इसलिए अपने घर को ठीक करना वो घर ढाना नहीं होता।
बाबर कहाँ से आ जाते हैं बीच बीच में? आप बयान दे।
क्योंकि क्योंकि इनको फोबिया है, ये हिंदू मुस्लिम के नाम पर राजनीति किए हैं और आज भी उनके दिल, दिमाग, मन हर जगह पर मुस्लिम का डर और भय दिखाई पड़ता रहता है। इसलिए बाबर का नाम इसलिए कि जिससे कि मुस्लिम से जोड़ा जा सके, और इनकी राजनीति का आधार ही हिंदू मुस्लिम है। ये अगर विकास के मुद्दे पर करते बात करते, बेरोजगार नौजवानों को रोजगार दिलाने की बात करते, महंगाई को रोकने की बात करते, सरकारी संपत्तियों को निजी हाथों में बेचने से बचने की बात करते, जीएसटी के माध्यम से छोटे व्यापारियों को जो लूट का शिकार बनाया जा रहा है उससे बचाने का काम करते, तो बात हम इनका उत्तर देते।
बाहर तो विरोध हुआ ही है। राकेश प्रताप सिंह हैं, आपकी पार्टी के विधायक हैं, उन्होंने कहा कि मुझे अगर राजनीति भी छोड़नी पड़ जाए तो भी मैं तैयार हूं, लेकिन रामचरितमानस का अपमान नहीं सहा जाएगा।
अब वो विधायक जी को यही नहीं मालूम कि मैं बात क्या कर रहा हूं। वो तो रामचरितमानस को ला करके ये साबित करना चाहते हैं कि कुछ चौपाइयों के माध्यम से जो इस देश की महिलाओं, आदिवासियों, दलितों और पिछड़ों को अपमानित किया जाता है वही धर्म है। तो स्वाभाविक रूप से जिन चौपाइयों को हमने इंगित किया है उसको वो पढ़ें और उसके बाद कुछ कहें।
उनको बच्चा भी कहा था आपने, राकेश प्रताप सिंह को, कि बच्चे हैं अभी वो।
अब विधायक तो बच्चा हो ही नहीं सकता, इसलिए बच्चा तो कहना ठीक नहीं है और ना ऐसा मैं कह सकता हूँ।
एक आखिरी सवाल ये था कि ओम प्रकाश राजभर बड़े मुखर नजर आए आपके बयानों से, कहा कि Swami Prasad मौर्य जब जो है वो भारतीय जनता पार्टी में सरकार में थे, मंत्री थे, तब उन्होंने मंत्री पद स्वीकार नहीं करना चाहिए था। उन्हें कहना चाहिए था कि जब तक चौपाइयां नहीं हटेंगी हम मंत्री पद नहीं स्वीकार करेंगे, बेटी का टिकट नहीं लेंगे। अभी अब क्यों ये सब बातें निकल कर आ रही?
उस समय हमने मंत्री पद भी छोड़ा और मुद्दों पर छोड़ा। ओम प्रकाश राजभर की तरह मैं इस डाल से उस डाल पर बैठने वाला नहीं हूँ। वो भी तो भाजपा छोड़ गया, क्यों चले गए भाजपा गोदी में?
तो ओम प्रकाश ओम प्रकाश राजभर परिंदा हैं जो इस डाल से उस डाल।
इसलिए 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 उनकी हर बात का मैं जवाब देना उचित नहीं समझता हूँ। और जब जिस भी विषय का प्रसंग चलता है, प्रसंग बस उत्तर दिया जाता है, बिना प्रसंग के किसी चीज़ का जवाब या उत्तर नहीं दिया जाता है।
तो आप अपने पूरे स्टैंड पे कायम हैं पूरी तरह से, आगे ये लड़ाई चलती रहेगी?
बिल्कुल चलती रहेगी। देश की महिलाओं, आदिवासियों, दलितों, पिछड़ों के सम्मान से जुड़ा है, बड़ा मसला है, इसलिए इस लड़ाई को आगे बढ़ाया जाएगा।
बातचीत के लिए शुक्रिया। आपने सुना Swami Prasad मौर्य जी को, उन्होंने बड़ी ही मुखरता से अपनी बातें रखी और कहा ये लड़ाई आगे भी इसी तरह से जारी रहेगी। सीमाब नकवी, भारत समाचार, लखनऊ।